हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki Rasoi में। देखिए गाइस, बहुत टाइम से इस पर हम कोई रेसिपी स्वीट्स की नहीं लेकर आए हैं, तो इसलिए आज हम स्वीट की रेसिपी लेकर आए हैं। वो भी इनमें से तीन मिठाइयाँ ऐसी हैं जो आपकी बिना गैस जलाए बनाकर आप तैयार कर लोगे, बिल्कुल भी आपको गैस नहीं जलानी पड़ेगी। तो चलिए पहली स्वीट देख लेते हैं, nariyal ki barfi. तो हमने ले लिया है नारियल, देख सकते हो थोड़ा सा ग्रेट कर लिया है जिससे कि हमको ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड करने में दिक्कत ना हो। तो इस तरह से डालकर ग्राइंड करेंगे ना तो बारीक हो जाएगा। ये देखिए, तो इसको बड़ा बारीक पीस लिया। अगर आपके पास डेसिकेटेड नारियल हो तो आप वो भी ले सकते हो। अब इसे हम डाल देंगे एक बड़े बर्तन में, आप देख सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए गाइस, इस तरह से आप इसमें दूध ऐड करेंगे तो दूध थोड़ा थोड़ा करके डालना है जिससे कि ये हमारा नारियल गीला ना हो, क्योंकि हमें गैस नहीं जलाना है, यानी इसे पकाना नहीं है, बिना पकाए हम बनाएंगे। आप देख सकते हो बहुत टेस्टी nariyal ki barfi बन करके तैयार होगी, इतना टेस्टी कि आप सच में इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे। तो आप देख सकते हो इस तरह से। तो देखिए पूरा अच्छे से मिक्स हो गया है। देखिए बहुत गीला नहीं हुआ है, सूखा सूखा सा आपको दिख रहा होगा, बस गीला हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम एक स्पून से दो स्पून चीनी, या आप मिठास अपने हिसाब से कर सकते हो, कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने चार स्पून चीनी ऐड कर दी है। तो देखिए एक बात ध्यान में रखिए, पिसी हुई चीनी हमने यहाँ पर ली हुई है, ठीक है। तो दूध हमने थोड़ा सा ही डाला है, जिससे क्या होगा कि दूध आप लोगों को पता है चीनी जब मॉइस्चर पाती है तो मेल्ट होती है, तो इसलिए हमने दूध की मात्रा कम रखी है। अब एक बाउल ले लेंगे दूध पाउडर, आप ये देख सकते हो। अब इसे हम मिक्स करेंगे, ये देखिए स्पून हटा देंगे, हाथ से ही मिक्स करेंगे क्योंकि जिससे कि हाथ से आसानी से हम मिक्स कर सकें। गाइस बहुत टाइम से सोच रहे थे इस पर हम वीडियो लाएं, लेकिन हमारा जो दूसरा चैनल है Chhaya mishra ki Rasoi स्वीट्स, तो उस पर हम सारी मिठाइयाँ ही डालते रहते हैं। तो अगर आप पूरी मिठाई देखना चाहते हैं तो आप उस चैनल पर विजिट कर सकते हैं, आप देख सकते हो उसमें बहुत तरह तरह की मिठाइयाँ हमने बनाकर दिखाई हैं आपको। तो ये देखिए हल्का सा हमने इसको अच्छे से गूँथ लिया है या मिक्स कर लिया, तो ये बहुत सॉफ्ट है अभी। तो इसको हम रेस्ट रखेंगे, रेस्ट होने के लिए। तो इससे क्या होगा, रेस्ट करेगा ना जैसे जैसे, तो ऐसे वो नारियल जो है वो फूल जाएगा अच्छे से, ठीक है। इसलिए तो बहुत ज़्यादा दूध का इस्तेमाल इसमें नहीं करना है, पाँच से छः स्पून इनफ है। तो आप देख सकते हो इस तरह से हमने ग्रीस कर लिया है एक अच्छे से घी से। और अब हम क्या करेंगे, हाथों में भी घी लगा, घी लगा लेंगे। देखिए थोड़ी देर के लिए रखा था ना हमने, तो दूध है उसने मॉइस्चर सोख लिया है और नारियल भी थोड़ा सा फूल गया है। तो अब देखिए थोड़ा सा डो सही आ गया है एकदम अच्छे से। अब इसको क्या करेंगे, हाथ से इस तरह से बराबर कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से बराबर करेंगे और इस तरह से हम करते हुए अपनी प्लेट में इसको सेट कर लेंगे। ये देख सकते हो, ये देखिए इसको सेट कर लेंगे यानी अच्छे से, ये देखिए। और अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको अपने अकॉर्डिंग, मतलब जितना मोटा चाहिए जितना पतला चाहिए आप उतना मोटा पतला फैला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इस तरह से। ये देखिए ये देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर अच्छे से फैला दिया है। और गाइस देखिए इतनी तेज़ हवा चल रही है, अभी आपको पता भी चल जाएगा। देखिए ये हमने चांदी का वर्क ले लिया है, जिसको लगा देंगे, थोड़ा मार्केट स्टाइल बनाएंगे। और देखिए कितनी तेज़ हवा चल रही है कि चांदी का वर्क उड़ रहा है, आप देख सकते हो। तो ये हम रूम में ही बैठकर बना रहे हैं, किचन में नहीं बना रहे हैं, क्योंकि हम पकाए नहीं हैं इसको। तो आप देख सकते हो इस तरह से आपने वो चांदी के वर्क को हमने लगा दिया और स्मूथ कर देंगे, जिससे क्या होगा कि अच्छे से इक्वल हो जाएगा। उंगली की जो छाप बनी है उस, उसको हटाना नहीं पड़ेगा। ये देख सकते हैं। अब मिठाई के वर्क में लगा दिया है। अब इसे क्या करेंगे, सेट होने के लिए रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए। चाहे आप फ्रिज में रख दीजिए, क्योंकि इसमें गर्मी बहुत ज़्यादा है, बाहर नहीं रखने से काम चलेगा, फ्रिज में आप रख दीजिए अच्छे से। तो देखिए काटने से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि कितना स्मूथ और कितना अमेजिंग रेसिपी बन करके तैयार हुई है हमारी मिठाई की। ये देख सकते हो। तो आप चाहें तो इसको लंबे में कट कर सकते हैं, आप चाहे छोटे में कट कर सकते हैं, मगर इस समय गर्मियों में क्या बच्चे घर में रहते हैं, कुछ ना कुछ मांगते रहते हैं खाने के लिए। तो सबसे बेस्ट है कि हम लेडीज़ को किचन में ना जाना पड़े और बच्चों के लिए हेल्दी और टेस्टी भी बनकर के मिठाई तैयार हो जाए। और आप देख सकते हो हमारे काटने से तोड़ने से कि कितनी सॉफ्ट nariyal ki barfi बनकर के तैयार हुई है, आप देख सकते हो। चलिए नेक्स्ट मिठाई देख लेते हैं। तो नेक्स्ट मिठाई में हम बनाएंगे दूध के पेड़े, वो भी बिना गैस जलाए। तो इसमें भी आप देख सकते हो कि एक बाउल ले लिया है दूध पाउडर यानी मिल्क पाउडर। अब इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। देखिए चीनी यहीं पर आपको ऐड कर देना है, जितना मीठा आप चाहते हैं उतना मीठा आप ऐड कर दीजिए। तो हमने ज़्यादा ही चीनी नहीं ऐड करी, सिर्फ और सिर्फ एक स्पून ऐड किया चीनी का। क्यों? क्योंकि हमने इसमें कोई दूसरा इंग्रेडिएंट नहीं ऐड करना है, सिर्फ और सिर्फ दूध ऐड किया है, तो जिससे कि दूध की खुद की ही मिठास होती है, इस वजह से। अब इसमें हम क्या करेंगे, स्पून से दूध ऐड करेंगे। इसमें दूध बिल्कुल भी ज़्यादा ऐड नहीं करना है, हल्का हल्का सा ऐड करना है, क्योंकि इसमें चीनी डाली है, दूध मॉइस्चर पाकर खुद ही बाइंड होगा। तो आप देख सकते हो इस तरह से करते हुए हमें मैं मतलब बांध देना है, बढ़िया डो के फॉर्म में कर लेना है। इस तरह से देखिए अच्छे से ये बनने लगा है, ये देखिए। अब हम दूध को हटा देंगे। मुश्किल से चार से पाँच स्पून नहीं लगा है दूध, दो से तीन स्पून लगा है। आप जैसा दूध लोगे अब इसको बढ़िया सा इस तरह से करते हुए स्मूथ कर लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा चिपकने लगेगा, कोई दिक्कत नहीं। आप इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ेंगे ना, दस से पंद्रह मिनट के लिए इसको सेट होने के लिए, तो ये काफ़ी अच्छे से स्मूथ हो जाएगा। अब इसे हम क्या करेंगे, इस तरह से ढक कर रख देंगे रेस्ट करने के लिए। तो देखिए दस से पंद्रह मिनट हो चुका है, हल्का सा घी लगाएंगे हाथों में इस तरह से, और आप फिर से इसको स्मूथ कर लेंगे। अब देखिए बिल्कुल सही से हो गया है, और आप देख सकते हैं, देख रहे होंगे कि कितना थोड़ा सा आपको लग रहा है, आप सोच रहे होंगे इतना थोड़ा सा, इतने कितने पेड़े बनेंगे। तो गाइज इतने थोड़े से ही बहुत सारे पेड़े बनकर तैयार होंगे, आप देखिएगा। इसको पहले हम इस, इस तरह से करते हुए स्मूथ कर लेंगे मावे की तरह। आप देखिए इस तरह से हम लोइयाँ तोड़ेंगे, और देखिए अगर आपके हाथ में चिपकने लगे ना तो थोड़ा सा घी ज़रूर लगा लीजिएगा हाथ में करते समय। जैसा कि अभी देखेंगे इस तरह से हम छोटे छोटे से बॉल्स तोड़ लेंगे। जितने बड़े पेड़े आपको बनाने होंगे उतना बड़ा आप तोड़ लीजिएगा। तो देखिए इतने तोड़ कर रख लिए, आप हल्का सा घी लगाएंगे और इस पर बढ़िया सा गोल कर लेंगे। देखिए इस तरह से।
ये देखिएगा इस तरह से बराबर हम कर लेंगे और इसमें एक थंब का या उंगली का जिसका भी आप इम्प्रेशन देना चाहते हैं आप कर लीजिए इस तरह से। हल्का सा घी लगाकर और देखिए पेड़ा बनकर तैयार हो गया है मेरा। और इसी तरह से देखिए कितने सारे पेड़े बनकर तैयार हुए हैं और हमने इसे बादाम से गार्निश कर दिया है। और आप देख सकते हो जो हलवाई हमको इतना महंगे महंगे दूध के पेड़े वगैरह देते हैं बना करके खाने के लिए, मतलब ख़रीद कर लाते हैं, बाहर से मार्केट से ख़रीद कर लाते हैं बहुत सारे पेड़े, बहुत सारी कम से कम दो दो सौ तीन तीन सौ रुपए की मिठाई लेकर आते हैं दूध पेड़े की। तो इस तरह से आप घर में बनाकर तैयार कर सकते हो, वो भी कम बजट में। आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा हमारा बीस से पच्चीस रुपए का दूध लगा होगा और कुछ भी नहीं लगा है और आसानी से पेड़े बनकर तैयार हो गए हैं। चलिए नेक्स्ट दिखाते हैं, नेक्स्ट मिठाई। नेक्स्ट मिठाई हमारी केक, ये देख सकते हैं, ये आप नारियल केक, मिल्क केक कुछ भी कह सकते हो, आप देख सकते हो। तो इसको भी बनाना है, चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए गाइस, अब ये देखिए गाइस हमने तीसरी मिठाई के लिए ले लिया है अपना एक बाउल और उसमें हम फिर से दूध ऐड करेंगे, दूध पाउडर। ये सारी मिठाइयाँ हम दूध पाउडर से ही बना रहे हैं। अब इसमें हम डालेंगे नारियल का बुरादा या डेसिकेटेड नारियल। आप देख सकते हो तीन से चार स्पून हमने ऐड कर लिया है क्योंकि ये हम बनाने जा रहे हैं मिल्की बार, तो इसमें हमने चीनी ऐड कर ली है। तो जितना भी मीठा आपको चाहिए उस हिसाब से आप चीनी ऐड कर लीजिएगा। तो तीन से चार स्पून हमने चीनी ऐड कर ली है क्योंकि हमें मिल्की बार बनाना है इसको। ये देख सकते हो, ये देखिए मिक्स कर लिया अच्छे से, पूरा अच्छे से मिक्स करना है चीनी और दूध को। अब इसमें मलाई ले लेंगे थोड़ी सी, आप चाहे तो आप नॉर्मल दूध भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि हमें मिल्की बार बनाना है, थोड़ा सा स्मूथ और क्रीमी टेक्सचर हो जाए, इसलिए हमने देखिए एक स्पून डाला हुआ है मलाई को। तो अब इसे हम क्या करेंगे, इस तरह से मिक्स करेंगे। गाइस हमने मलाई ऐड करी थी, उसमें से घी बहुत रिलीज़ हुआ था क्योंकि हमारे यहाँ जो भैंस का दूध आता है उसमें बहुत ज़्यादा मलाई हो मतलब घी होता है, इस वजह से कोशिश करिएगा आप थोड़ा सा दूध ले लीजिएगा और थोड़ी सी मलाई। तो देखिए दो स्पून के करीब हमने डाल दिया है। अब इसे भी अच्छे से हमने सेट कर लिया है। देखिए इस तरह से करते हुए हमने सेट कर लिया है। ये देखिए स्मूथ कर लेंगे अब इसको अच्छे से। ये देखिए इस तरह से अच्छे से स्मूथ करना है। आप चाहें तो आप दस मिनट के लिए रेस्ट पर रख दें, उसके बाद में कुछ नहीं करना है। सिंपल इस तरह से स्मूथ करते हुए हमने इसे मिल्की बार की तरह इसे पतला पतला सा फैलाना है। तो देखिए अभी यहाँ पर लास्ट में हम ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे, जिससे कि मिल्की बार में जब ड्राई फ्रूट ऊपर उभर कर आएंगे ना तो वो बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। ये देख सकते हैं डेसिकेटेड नारियल भी ऐड कर दिया है, जिससे कि वो थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगे। अब इस तरह से फैलाते हुए अच्छे से हम इस पर रखकर फैला देंगे। ये देखिए, ये देखिए अब स्मूथ कर लेंगे स्पून से इस तरह से, क्योंकि एकदम चिकना स्मूथ करना है मिल्की बार बनाने के लिए। ये देखिए इस तरह से, ये आप देख सकते हो। तो ये देखिए अच्छे से स्मूथ कर लिया। अब इसको हम फ्रिज में रख देंगे, रख दिया था पंद्रह मिनट के लिए। अब इसको हम कट कर लेंगे। तो इसके हम पीसेज, अब बार बनाया है तो उसको हम पतले पतले पीसेज में कट करेंगे। ये देख सकते हो इस तरह से। तो बच्चे अगर घर में हैं आपके तो आप कुछ ना कुछ इस तरह से कट दे सकते हो खाने के लिए। और देखिए बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, सबसे अच्छी बात यह है। ये देखिए कितना कितना स्मूथली टूट कर आया है, ये देख सकते हैं।
ये देखिए बहुत अमेजिंग सी रेसिपी हमारी ये बन करके आई है। आप देखिए तो ये बन कर तैयार है हमारी मिल्की बार। आप बच्चों को दे सकते हो खाने के लिए, बहुत अच्छा सा यम्मी सा है टेस्ट। और टेस्ट तो सब हर मिठाई में अलग अलग टेस्ट आता है, हर चीज़ में अलग अलग टेस्ट आता है। एक बार आप बना करके खा कर देखेंगे तभी आपको पता चलेगा कि ये टेस्ट कैसा है। चलिए अगली जो मिठाई हम लेकर आए वो भी बहुत टेस्टी है, तो पूरी वीडियो देखिएगा। ये देख सकते हैं, ये देखिए मिल्की बार बन करके हमारी तैयार हुई है। एक बात और बोलेंगे आप लोगों को कि इन सभी मिठाइयों का विस्तार से हमने बताया है, बिल्कुल अच्छे से बताया जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो दूसरा जो चैनल है हमारा Chhaya mishra ki Rasoi स्वीट्स, उस पर काफ़ी अच्छी अच्छी सी मिठाइयाँ पड़ी हुई हैं जो आप बना सकते हो आसानी से। तो चलिए अब नेक्स्ट वीडियो बनाते हैं, यानी नेक्स्ट लेकर आते हैं। ये है हमारे नारियल, ये हमने बनाकर तैयार करी है बूंदी की मिठाई। यानी देखिए इस समय पर मंगलवार चल रहे हैं, तो मंगलवार में क्या है, हम बजरंग बली को भोग लगाने के लिए या तो बूंदी का इस्तेमाल करते हैं या बूंदी के लड्डू का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि बजरंग बली को बूंदी के लड्डू या बेसन के लड्डू बहुत अच्छे लगते थे, तो उसी लिए हम लेकर आए। देखिए लड्डू वगैरह हमने बहुत बताए हैं उस वीडियो में, तो वहाँ पर आप जाकर देख सकते हो दूसरे चैनल पर। और इसमें हम बनाने जा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ Meethi Boondi, वो भी बिल्कुल मेजरमेंट के साथ। तो आप देख सकते हो, अगर आपको बूंदियाँ बनानी है तो जितना बेसन लीजिए उतनी ही चीनी लीजिएगा, लेकिन हम बूंदी के हिसाब से यहाँ पर बनाने आए, बताने आए हैं, ठीक है। तो हमने क्या करना है, ले ली है 200 ग्राम बूंदी। आप अच्छे से देख सकते हो 200 ग्राम बूंदी है, ये देखिए, ये देखिए। तो हमने 200 ग्राम बूंदी ली हुई है और हमें अब आगे चीनी भी लेनी है, तो अब बिल्कुल इक्वल मात्रा में लेनी है, बिल्कुल बराबर मात्रा में। इसीलिए हमने आपसे बोला था अगर आप पूरा वीडियो इसको देखना चाहते हो तो आप हमारे चैनल पर देख सकते हो, बिल्कुल इत्मीनान से बनाया है, उसमें हर एक पॉइंट आपको कवर करके बताया है। तो यहाँ पर देख सकते हो हमने 200 ग्राम बूंदी ली थी, तो 200 ग्राम हमने चीनी ली है और 100 ग्राम पानी ऐड किया है। देखिए सारा मेजरमेंट के हिसाब से हम आपको बता रहे हैं। अब इसे हम पका रहे हैं, चाशनी बना रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर चीनी को मेल्ट कर रहे हैं, तो चीनी को चलाते हुए मेल्ट करना है जिससे कि अच्छे से चीनी की चाशनी बन जाए इस तरह से। तो देखिए बार बार आपको चेक करते जाना है, जैसे कि हमारी गुलाब जामुन की चाशनी होती है उसी हिसाब से आपको चाशनी बनानी है कि बहुत ज़्यादा पतली नहीं रखनी है, वरना बूंदियाँ जो हैं वो बहुत ज़्यादा मैसी बेकार सी हो जाएंगी। और बहुत ज़्यादा अगर आप गाढ़ी कर दोगे तो बूंदियाँ पान चीनी यानी चाशनी पी नहीं पाएंगे। इसलिए इस यहाँ पर बूंदियाँ के लिए चाशनी बहुत ज़रूरी है, ध्यान देना कि कैसे बनानी है आपको चाशनी। तो ये देख सकते हो इस तरह से आपको बनानी है। तो ये देखिए यहाँ पर, तो अब आपको समझ में आ ही गया होगा। अब यहाँ पर देखिए चाशनी तैयार हो चुकी है अच्छे से। अब इसमें बूंदियों को डाल देंगे। बूंदियों को डालने के बाद लगभग एक मिनट हम इसे पकाएंगे चाशनी के साथ, और इसमें ड्राई फ्रूट भी ऐड कर देंगे क्योंकि प्रसाद वाली बूंदियों में ड्राई फ्रूट ऐड किए जाते हैं। तो अब इसे एक मिनट पकाएंगे और एक मिनट के बाद आप देखेंगे इसमें चाशनी बिल्कुल भी नहीं रहेगी। ये देखिए इस तरह से दबा के देखेंगे, आपकी बूंदी अगर दबने लगी हो तो आप समझ लीजिएगा कि आपकी बूंदी बन चुकी है। और अब इसे रेस्ट के लिए चाहिए, मतलब ये देखिए अच्छे से उबाल आ रहा है ना, ये देख सकते हैं। तो अब एक बार चला देंगे इसको, यानी दो उबाले लेने हैं, एक मिनट में दो उबाले आ जाएंगे। अब इसे देखिए गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ करेंगे और ढक्कन को बंद करके रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए। आप देख सकते हो बिल्कुल भी चाशनी हमारी बूंदी में नहीं रह गई है, सारी की सारी चाशनी बूंदियों ने पी ली है अच्छे से। और देखिए खिली खिली एकदम से अमेजिंग सी बूंदियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। आप देखिए बिल्कुल अलग अलग दाना दाना दिख रहा है बूंदियों का। तो इस तरह से बूंदियाँ बनकर हमारी तैयार हुई हैं। अब इन्हें हम गार्निश कर देंगे नारियल से, ये देख सकते हैं इस तरह से। और ये प्रसाद के लिए बन करके तैयार हो गई हैं हमारी यम्मी टेस्टी सी बूंदियाँ। इसमें काफ़ी अच्छा जूस जूस भरा गया है, भरा हुआ है, देख सकते हो आप, ये देखिए। तो अगर हमारी ये चार की चारों वीडियो आपको अच्छी लगी हो या इनमें से कोई भी वीडियो आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share करके ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। देख सकते हो कितना ज़्यादा बूंदी में हमारी जूस भर कर आया है, आप देख सकते हैं अच्छे से।